आज की इस वीडियो में हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है the sum of the square of two consecutive natural number is three one three find the numbers. यहाँ पर आपको नंबर्स फाइंड करना है और यहाँ पर आपको ये बोला गया है कि जो आपके दो कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हैं, लेट कर लेते हैं दो कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स, एक को मान लेते हैं एक्स और दूसरा हो जाएगा आपका एक्स प्लस वन। अब यहाँ पर आपको ये बोला गया है इनके स्क्वायर्स का जो सम है, इनके स्क्वायर्स का जो सम है वो आपको थ्री वन थ्री गिवन है। तो फिर यहाँ पर हम इसका स्क्वायर कर देते हैं, ये हो जाएगा आपका एक्स का स्क्वायर प्लस में एक्स प्लस वन का स्क्वायर और इन दोनों का सम ये आपको थ्री वन थ्री के इक्वल गिवन है और यहाँ पर से आपको नंबर्स फाइंड करना है। तो फिर यहाँ पर से एक्स स्क्वायर प्लस में इस पूरे का होल स्क्वायर यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस में वन का स्क्वायर हो जाएगा वन प्लस में two x is equal to three one three. अब यहाँ पर से एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर ये हो गया आपका टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स और जब हम इसको इधर ले आएंगे ये हो जाएगा आपका प्लस का वन माइनस का three one three is equal to में जीरो। यहाँ पर से टू एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स और ये हो जाएगा आपका माइनस का three one two is equal to में जीरो। अगर इस पूरी इक्वेशन को हम टू से डिवाइड कर दें ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस का और ये हो जाएगा आपका one five six is equal to में जीरो। अब यहाँ पर से हम इसको फैक्टराइज कर लेते हैं, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस में थर्टीन एक्स माइनस का ट्वेल्व एक्स और माइनस का one fifty six is equal to में जीरो। इन दोनों में से आपको कॉमन मिल जाएगा एक्स, एक ब्रैकेट में आ जाएगा आपका एक्स प्लस थर्टीन और इन दोनों में से आपको कॉमन मिल जाएगा माइनस का ट्वेल्व, यहाँ पर बच गया आपका x plus thirteen is equal to में जीरो। तो फिर एक ब्रैकेट में आ गया आपका एक्स माइनस ट्वेल्व और एक ब्रैकेट में आ गया x plus thirteen is equal to में जीरो। एक्स की वैल्यू आपको यहाँ पर से मिल जाएगी ट्वेल्व के इक्वल और यहाँ पर से मिल जाएगी थर्टीन के इक्वल, माइनस थर्टीन के इक्वल। तो फिर यहाँ पर से आपको क्वेश्चन में नेचुरल नंबर्स बोला गया था, तो फिर यहाँ पर से हम माइनस वाली वैल्यू नेग्लेक्ट कर देंगे क्योंकि आपकी जो नेचुरल नंबर्स होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं, वन टू थ्री और ये आपके चलते रहते हैं। तो फिर यहाँ पर आपकी माइनस वाली वैल्यू कंक्लूड नहीं होती। और यहाँ पर हमारी जो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व है यहाँ पर हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और यहाँ पर जब हम फर्स्ट वैल्यू में इसको पुट करते हैं, एक्स हमने कंसीडर किया था, तो फिर एक्स की वैल्यू आपको मिल गई है ट्वेल्व और एक्स प्लस वन यानी कि ये हो गया आपका ट्वेल्व प्लस वन यानी कि थर्टीन। तो फिर ये आपका क्वेश्चन था और यहाँ पर ये आ गया इसका आंसर ट्वेल्व और थर्टीन। तो फिर उम्मीद करता हूँ आपसे कोई वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा। समझ में आएगा तो इस वीडियो के लिए लाइक का बटन जो है दबा देना। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।